सुरा मेरे मज़ पमान तठान फिर मेनी सिखाप दिंसमादियानी बुद्ध सम्मन संग काते हैं, बहुजन हम सभी काते हैं, मुल्लवासी हम सभी अपने आपको काते हैं, बुद्ध के अनुवाई काते हैं, प्रियार के अनुवाई काते हैं, वबास सहब के अनुवाई काते ह साथियों जब हम यहां बात करते हैं समन तो जो समन का जो सब्द है उसकी परिकलपना जिसे हम आधुनिक रूप में विगड़े हुए रूप में जिसे समन के रूप में जानते हैं फिर यहां संकल्पना आती है कि हम सभी इक्वालिटी, फैटर्नीटी, भ्रातित्वे, नम्न्याय के जो हम सभी अभधारना को पालन करने वाले सभी लोग हैं या हम सभी समन हैं तो जब हम एतिहासी के प्रिजिस में जैकते हैं तो जब हम कुछ बाते जोग्रफी के अभधार है यह हमारी जो धरती है यह धरती दो पाटों में बठेती यह जिसे हम कहते हैं नौर्थ हमियस्पेर और सौथ हमियस्पेर जब नौर्थ हमियस्पेर की बात करते हैं तो नौर्थ हमियस्पेर में साथ जो हमारे महादेश हैं महादीप हैं उस साथ महादीपों में से हमारे दो महादेप वो आते हैं नौर्थ हमेस्पियर में जिसे एरोब करते हैं और उत्री अमेरिका के नाम से जानते हैं जब हम दच्छनी गुलार्द के बात करते हैं तो उस दच्छनी गुलार्द में यह हमारा आता है एसिया आता है दच्छन अमेरिका आता है अफ्रीका आता है अहस्तेलिया आता है अंटार्टिका आता है तो सारे को मिला करके हमारा जो है सात महा देश बनता है और सात महा देश के मिला करके यह गोंडी प्रह्मटरा में जिसे इसे शिगार दीप कहा जाता था सम्भू दीप कहा जाता था साथियों मैं इस तरह पितिहास के तरह तरह ले जाने के मेरा उदेश यह हम सकार कि आखिर हम सभी सम्भू दीप वाले क्यों हैं सिगार दीप वाले क्यों हैं भारत की खंड़ की धर्थी पे हम सभी जो हैं क्यों है ऐसा तो जब हम यह हम देखते हैं तिहासिक परिघटना में हम यह समझ में आता है कि यह जिसे पंच दिप करते हैं संभो यर्फात जिसे करते हैं गोंडी भास्ता में जब हम बाते करते हैं पाच चीजों को जो समू होता है उसे गंड करते हैं और पाच चीजों के समू को कलेक्शन को गंड करते हैं और इसी गंड से गंडवाना बनता है इसी गंड से गंडवाना बनता है गंडो दिप बनता है और गंडो दिप और अंडो दिप को मिला करकरके नरूंग खंड धर्ती बनती है जिसे हमारा यह जो साथ महादेशों का समूझ चुप माना गया है साथियों जब इतिहास के तरह आप कुछ लोग जब रेफरेंस के रूप में देखेंगे एक अध्यन है एड़वर्ड सिर्श का जब मानाव सभिता के विकास की इतिहास की वि爵में जब उन्हों का अध्यन है यह उनका ऐना सब सभी जानते हैं हम सभी कि भर्ती पर पिरथीफी पर सर्वपरशं मानव कुछ पत्ति होता है हुआ होता है हमारे फ्रिका में तब यपका के जब अध्यान करने के लिए देखेंगे या हमारा जो गच्शनी गोलार्ध है इसी गच्शनी गोलार्ध के उपर मानव सभिता को 30 सर्वपर्तम होती है लेकिन कुछ हितिहास करोने जो बहुत सारे अध्यानों के कमी के कारण जो रिसेंट रिसेर्च हुए इनकी कमी के कारण बहुत सारी ऐसी ची खामिया जो फैला दी गई थी रूमर्स बनाये गया था कि मानव सबता का विकास मेटो मेसोपटामिया में मिस्र की सबता में हुई है सबसे पहले शाथियों जब हम सभी अध्यान करते हैं यह समझ में आती है कि यह जो अफ्रिका है इसी हमारा गॉंडवाना लैंड का पार्ट है अब जब गॉंडवाना लैंड के पास ते तो प्रेस्ट के वी जब आते हम करते हैं सिंदू घाटे सबता तक जब सिंदू घाटे सबता में जब हम सभी को यह कहा जाता है कि यह समन जो सब्द है बुद्ध के काल के पहले के हैं बुद्ध के पहले भी समन संग की परिकल्पना थी जब हम यह बात करें कि बुद्ध के पहले भी समन संग की परिकल्पना है तो समन संग कौन सी समन संग की परिकल्पना है जब इतिहास के जो सिंदू गाटी सब्धा जिसे आरी लोगों ने जिसे बेधिक सब्धा के नाम से बताते हैं यह वेधिक सब्धा का तर聯 बर्थी यह हमारे समन सभयता का प्रतीक है, मुल्निवासी समन संस्कृति का प्रतीक है, बहुजर मुल्निवासियों के सभयता की प्रतीक है और यहीं से यहां जो शब्त है, यहां जो समन प्रम्परा है, ऐति हासिक दृष्टी कोन से बुद्ध को जो 28 बुद्ध हैं, इनके पूर्वी भी 27 और बुद्धों की परिकल्पना और अभी कुछ अधियन हुए हैं और हो रहे हैं, तो उन चीजों के तरफ हम ना जाते यह जो संकल्प है, यह जो त्रिशरन का सब्द है, बुद्धम सरनम गच्छामे, धमम सरनम गच्छामे, शंगम सरनम गच्छामे, तो बुद्ध कोन सी संग की सरन में जाने की बात कह रहे हैं, तब इससे यह समाझ में आता है, कि बुद्ध के काल के पुर्विभी, बुद धोती प्रम्परा रही है जिसे इसी नाम से बुलाया जाता था और इसी को बाद में रिशी कह दिया गया और रिशी से फिर बाद में सारे चीजों का आप भरंस करते हुए संस्कृत में बताया गया तो साथियों जब हम देखते हैं कि बुद्ध के काल के समय भी यह समन संगी की प्रमपरा है अर्फात समन जब हमारा सब्स इस्टेबलिश हो जाता है तब हम यह देखने की कोर्सिस करते हैं कि बिस औक पहला जो Democratic Republican जो पर इन प्रंपराओं का अरथात जब हम बाद में देखने की कुर्षी जब करते हैं, यह जो समन प्रंपरा है, यह समन प्रंपरा, जो लोकायत की प्रंपरा है, जो आजीवक की कि प्रमप्रा है जो जैनिजम की प्रमप्रा है इन शारे प्रमप्राओं को मिला कर करके यह हमारा शमन प्रमप्रा का बेवस्था बने थी निर्मान हुआ था अब जब इसे आज के परिदेश में जब हम 36 गाड़ अव माध्व परदेश धार खांड आठा सारे जगों को जब गुंडवाना के रेफ्रेंस में देखने की बात करते हैं क्योंकि गुंडवाना को हमें समझना इसलिए जरूरी लोगों को क्योंकि हम सभी को यह लगता है कि गुंडवाना मतलब 36 गाड़ गुंडवाना मतलब मध्व परदेश गोंड़ी मतलब 36 गड़ के लोगा दिवास गोंडी मतलब जर्खन के लोग सातीयों क्योंकि जब हम इसलिये समझने की जरूरत है कि हम सभी जब मुल्लिवासी कहते हैं तो हम सभी कोईतुर परंपरा के लोग हैं हम सभी मुल्यवासी प्रंप्रा के लोग हैं जिसे ही गोंडी में मुल्यवासी को कोई तुर के नाम से जानते हैं कोई तुर का मतलब ही होता है मा के गर्व से मा के कोख से उतपन संतान अर्थात हम सभी किसी भी बमनों की तरह जो उनकी वेवस्था की तरह घुजा से निकले ह व्рипिश्टी की यह निशर्गी की जो प्रहें प्रमप्रा के मानने वाले लोग हए और यहीं प्रह्मप्रा बुद्ध की कालता कि आहीं प्रह्मप्रा विख्सित होते हुए बड़ती है बहूरे लोगों के मन में आज यह भी है कि क्या बुध मूलिवासी थे बुध आदिवासी थे क्या बुध किया जब शाथियों जब हम देखने की परंपरा करें और остр के मौत जो चीज़ेंdh traditional packups कारते हैं तब हम सब परमपराहं के जो बहुत शारे अर्सेश हैं, बहुत शारे जो चीज़ें मिलना प्रबरणप होता है। जब हम. 36 की संस्कृति गॉंडि संस्कृति से जब आज के जधुनिक परिवेश में ब्रेफ्रेंस लेनें की बात करते हैं तब हमें सभी बहुत सारे चीजे जो भूद Lite की संस्कृति में जो चीज़े मिलती है उसी संस्कृति को हम आगे बढ़ाते हुए जब हम बात करते हैं संस्कृति में देखेंगे कि बुद्ध की संस्कृति में उन्होंने जो त्रीशरन की संकलपना आती है हम सभी जो बौद्धि संस्कृति में त्रीशरन की संकलपना देखते हैं तो त्रीशरन संकलपना में धम्म सरनम गच्छामी संगम सरनम गच्छामी तो यही प्रम्प्रा जब हम गोंडी संस्कृति में देखने की कोर्सिस करते हैं जब हम standard करते हैं जो हमारा इस मुलिवाजी को होईतिya संप्रम्प्रम्प्रा में एक महान लायक उन्हें की जब हम सभी संकलपना को देखते हैं, उनके सिभांतों को देखते हैं, तब उनसे सिधांतों उन्होंने जो जिसी धर्म जिस प्रम्परा का उन्होंने जो निर्मान क्या जिसे कहते हैं, मौन्जुक दर्सन कहते हैं, मौन्जुक दर्सन ही हमारा जो है, यही बुध्ध प्रम्परा के जो अभुद्ध के परभु को आगे देखने के कुर्शिस करते हैं। हमारा वहां पर प्रकृतिक धर्म में मलता है मांजुक धर्शन में जहां अहिंसा दर्शन और सदमार जो हैं में जो पर्णड़ अलग अलग हमारे जो लोग हुए उसी संस्किती की उसी प्रमप्रा से धान तो फुलिते हुए आगे बढ़ते हैं साथियों इतने हम सभी की भूमिता निर्मान कहने का आर्थ यह है कि आज जब हम सभी यह जो गन वेवस्ता की जो लोग है क्योंकि जब गन वेवस्ता की निहास के तरफ देखने की कुर्सिस करेंगे तब गन वेवस्ता में जो हर वेक्ती हर गन के लोगों का तीन एक पेड़ एक पसू और एक पक्षी तीन यह जो चिन हुआ करते थे वह टोटम हुआ करते थे उनका गन चिन हुआ करता था और यहीं जो गन चिन और टोटम बाद के काल में वह धीरे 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 पुजा पधिती के रूप में वह दीबता का रूप ले लिया, कुल का रूप ले लिया, कुल दीबता का रूप निर्मान होते चला गया और इसी गन बेवस्था के तहत जब बूध की काल से को रिलेट जब हम करने की कुर्शिस करते हैं तो शाक गन और कोलिय गन का जब हम रेफरेंस देखते हैं तो उस बेवस्था के तहत जब बाद में हम देखेंगे कि ऐसा माना जाता है कि ल समझने की दिरुड़त है एक यह जातियों का निर्मान बर्ग का निर्मान नहीं होता है हाँ यह सत है आरी लोग टुकड़े टुकड़े में रिफ्यूजी के रूप में सरनार्थी के रूप में इस संभू दीप जंभू दीप के धरती पर अलग-अलग काल खंडों में आते रहे तो उन्होंने उनके जो कुछ सातिर लोग इसी जो बेवस्था हमारी थी टोटमिजम की बेवस्था थी गन की जो बेवस्था थी इसी गन के ही बेवस्था को धीरे से उन्होंने जो है बरनासरम बेवस्था में ब्राम्मन चत्रिय वैश्य का बेवस्था में और जो इ तिहासकार जो कहते हैं कि यह labor division का चाहतियों यह labor division उनके द्वारा ना कैकी गई यह हमारे यह जो बेवस्था थी गन बेवस्था इसमें उन्होंने सडें तर्फ पूर्वा के उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन करकर के और इसको नाम दिया गया और जब हम आगे देखने की जब कोर्सिस करते हैं तो जो सभी को मालूम है कि बुद्ध ने यहीं उच और नेच यहीं ब्राह्मनों की उच असरेटाबादी परविर्थियों का उन्हों है प्रतीकरांती के माध्यम से उन्होंने उनकी बगावत किया और बाद के काल में इसी प्रतीकरांती के दोर से देखते हैं तब जब हम सभी देखते हैं यहीं बर्न विवस्था को बाद में जो जो हमारे विवस्थाए थे जो जो हमारे कारे थे जो जो हमारे लोग काम करते थे गौग पालन का का काम खेती का का काम खेती किसानी का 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 माली का काम गीतने भी प्रकार के काम थे, सोने का काम, लोहार का काम उन सब लोगों को एक अलग-अलग काम के अधार पर धीरे-धीरे आह समाज बाटा भी गया और खूद हम सभी बटते भी चले गए, यह कता ही आह नहीं माना जा सकता कि किसी ने हमके जातियां थोपी है, थो कि इसी जो गनभी विवस्ता को जाती में बदलने के बाद आप जब देखेंगे कि इसमें बहः ही किसी धांत को भी लागू करते हैं जुस्क्रमाणर कि करना चाहंगा कि यहां पर जो प्रमप्राएं लगी गई कि कोई एक का है एक का मतलब होता है कच्छुआ मैं मरकाम मरकाम का अर्थ होता है आम है अर्थात दो गन वाले लोग एक Communist के साथ विवास संबन्ति है जिसका अर्थ यह कोता है कि हम एक ही गन में विवास अमद्त अस्ताबित नहीं बीवा करने से एक अलग से ऐप्रीड एक उच्च प्रतिवा एक अलग से लोगों का एक नए नो का नीर्मान होता है और जो समाजिक समंध बनाने से वेवारी के प्रसासनी मजबूत होती है और इसी को काउंड़ करने के लिए हमारे जो स्लयंत्रकारी लोगोंने विप्रित संस्कीति के लोगोंने उन लोगोंने गोत्र की अभधारना लाया और यह उन्होंने लाया कि पास सबत रिष्टियों के दोरा भरदॉज, बिसेश, टागरी, कस्तपिंतादे जो हमारा जो रिष्टिय है, महत्मा है, पुरूस हैं इनके अधार पर पूरे जो भारत के लोग है इन लोगों का पूरा जो है पुडियां बनी है, पुडियों का निर्मान हुआ है, साथियों, जब हम सभी देखने की कोर्सिस करेंगे, तब इसके एक लाइन में ही कौंटर हो जाता है, इस कल परिकल्पना का, जब दच्छिन भारत में आप देखेंगे, तो वहां हमारा टोटे मीजम ही चलता है, जब हम अब हम सभी को आज की प्रस्तिती में यह जो शमन परिकल्पना है, जब हम समझ लेते हैं, कि आखिर हम सभी कौन है, तब यह समझ में आता है, कि जिसे संभिधाने की रूप से हम सभी को आज OBC, A.C. और A.C. के रूप में अस्थापित किया गया है, यहां हम सभी कोई दू मुल्लिवासी, इसी गोंडी प्रमपरा, इसी संभो दीपी की प्रमपरा के बहाक हैं, समता वादिशो तंत्रव हाइचारे न्याय की परिकल्पना के परिपालक, हम सभी अनुआई हैं, जिसे जातियों में बिभाजित किया गया, लेकिन हम सभी मौलिक रूप से उसी संस्क के बहाक हैं, आब यह जरूरत है कि हम सभी अधी अपनी पहाचान, आज के रूप में समन मानते हैं, बहुजन मानते हैं, मुल्लिवासी मानते हैं, और संभेधानी के रूप से इसी ओविशी मानते हैं, तब हम सभी को पुनह इसी प्रमपरा में कैसे जुड़ना है, कैसे ब साल से इसी पिर बिचार और बिमर्ज कर रहे हैं साथियों जरूरत आज यह है कि हम अपने तिहास को समझ रहे हैं समझते हैं सुईकार करना है अधी कि नहीं को संसे हो कि नहीं को कोई दुविद्दा हो कि ओभी सी अलग हैं हम आस एसकी वाले अलग हैं हम इस उरुकास्ट वा करना बहुत ही जरूरी है जब तक हम सभी जानेंगे नहीं समझेंगे नहीं तब तक हमारी जो है इंटिमेसिव डेवलप नहीं होगा तब तक हमारी बैचार की का निर्मान नहीं होगा तब तक हमारे भी फ्रेटर्निटी का निर्मान नहीं और लोगों को बीच बैठें, लोगों से बात करें, फिल्फोन के माध्यम से, फिजिकल मिटिम के माध्यम से, विबिनार के माध्यम से, जैसे भी किसी भी परकार, और अपनी पहचान, अपनी सिधान, अपनी संस्कृति, अपनी प्रमप्रा, अपनी संस्कृतिक विजास्त को लोगों को बीच रखने के लिए हम सभी को काफी ततपरता से एक रूपता से हम सभी को दिर्परतिक होना है और यहीं आज हम सबों को करना है क्योंकि जब समझेंगे तभी जुडेंगे समझेंगे जुडेंगे जब जुडेंगे तो जीतेंगे जब जब जीतेंगे तब तब जीतेंगे यह जो हमारा टैग लाइन है और इस टैग लाइन को establish करने के लिए यह जो हमारा be the people be the people की जो संकल्पना है जो इंडिन कंस्टिशूशन भारती संभिधान की सुरुआती से कि हम भारत के लोग हम भारत के लोग इसी समन प्रमपरा के और बाबा साहब ने जो कंस्टिशूशन के माध्यम से यह जो हमारा हाइवे प्रोभाइट किये हैं यह हमारा राजमार्ग जो हम सभी के रूप में उपलब्द हुआ है इस राजमार्ग पे चलते हुए हम पगडंडियों में जो भटक रहे हैं जातियों में टुकड़े में बटे हुए क्योंकि टुकड़े अपने आप में जातियां अपने आप में कोई अस्पित्व नहीं है हम सभी आज के दौर में भी क्लास में convert हुए हैं बर्ग में भी बटे हैं लेकिन जाती के धारपने आपको हम सभी एक अपने आपको इस टेग को खतम करने की courses करें कि हम सभी समन और समन है हम सभी न दोहार है न पासी है न जाटब है न यादब है जब हम सभी समझना सुद्धूर करेंगे तभी हमें संभिधान पचेगा क्योंकि अभी तक हम संभिधान की बातों को पचा नहीं पा रहे हैं और नहीं पचाने का कारण हो रहा है कि यह तो आर्टिकिल 17 जो है यह सुडूल कास्ट के लोगों को प्रिविलेज देता है और हमारा OBC लोगों को इस एट्रोसिटी में ही साथियों बहुत सारी जो बाते हैं इसका जकडन का एक ही और एक ही कारण है कि हम सभी अपने मूल निवासियत को बहुजनबाद को शमन संगवाद को शमन प्रहंप्रा को इन सभी चीज़ों को इतिहासिक रूप से समझ नहीं पाए हैं और जब समझ नहीं पा रहे हैं तब हम लोगों को connect नहीं कर पाते हैं लोगों को जोड़ नहीं पाते हैं समझा नहीं पाते हैं क्योंकि हमारे बात तभी समझेंगे लोग जब हमारे के बीच में प्रेट के रूप में जो फेवी कोल है वह हमारी जो है connect करती है लोगों से एक दूसरे से लोगों को जोड़ने का काम करता है तो शाथियों आज यह जुरूरत है कि इस परिकलपना को हम सभी अच्छे से समझें और समझने के बाद फिर छित्रों में लोगों के बीच में ऑफिस में टेलीकॉमूंटिकेशन माद्धियम से बा लोगों को बात्चित करने के लोगों को इस परिकलपना को संकलपना को समझाने की कुर्सिस करें यह इतनी सारी बात है हमारी भूंकाकार थे यह था कि आज भी हम सभी आज दिन में ट्रेनिंग किये साम को साड़े चार बजे घड़ी चौक पर बेटकर स्टेचू के पास द अगले रभीवार को हम सभी बैठेंगे इस पी चर्चा करेंगे कुछ लोग उसी अस्थान पे सनीवार को बैठते हैं जिनके साथ ताल मिल मिलाने की कुर्सिस की जा रही है और यह संभब है कि इस प्रंपरा इस विचार धारा को जब हमें गुसरे से समझ जाएंगे तो न नाम पे तो इस जो सभी को टैग को हटा करकर के हम सभी बीद पिपुल को टैग हम सभी समन संग के टैग लगाने के लिए हम सभी निशन देश अपल होंगे तो मैं एक पंक्ति के साथ मैं अपनी बादनी को बिराम देना चाहूंगा कि अब नभी युग की गंगोत्री से व वही समन की धारा है, मुल्यवासियत का सम्मान करेंगे, मुल्यवासि का उधार करेंगे, यह संकल्प हमारा है, यह संकल्प हमारा है, और इसी बातों के साथ आप सभी को साधुबाद, आप सभी को संगहम नमामी, संगहम नमामी नम्म बुद्ध है, जैभीम करते हुए मैं अ आप सबी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हीं की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेन गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सेन गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सर्नं गच्छामी तूथियं पी धन्मं मर्सेन गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सर्नं गच्छामी तूथियं पी संगं सेन गच्छामी बुखियं पी संगं सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततियं पी संगं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी ततिये बुद्धं सर्णं जुद्धं सर्णं कच्छामी